हाय दोस्तों, फिर से आप सबका स्वागत है एक न्यू वीडियो में। क्या दोस्तों आपका वीडियोस वायरल नहीं हो रहा है? दोस्तों मैं आज इस वीडियो में आप लोगों को चैनल का ऐसे पांच सेटिंग के बारे में बताऊंगा। अगर उस पांच सेटिंग को अगर आप अपने चैनल पे कर लेते हो तो आपका जो वीडियोस है हंड्रेड परसेंट वायरल होगा। दोस्तों ये जो सेटिंग है पांच सेटिंग आपका चैनल के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग होता है। सबसे पहले आपको वीडियोस अपलोड करने से भी पहले आपको क्या करना है, इस पांच सेटिंग को अपने चैनल पे अप्लाई करना है। इस पांच सेटिंग के मदद से ही आपका जो वीडियोस है वो वायरल होता है। तो दोस्तों कौन सा ऐसी सेटिंग है उसके बारे में जानने के लिए वीडियो को कम्प्लीटली आखिरी तक देखना है, बिल्कुल स्किप नहीं करना है। इस सेटिंग के मदद से ही आपका वीडियो जो है वो वायरल होता है। तो चलो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और आपको बता देते हैं उन पांच सेटिंग के बारे में जिससे आपका वीडियो जो है वो वायरल होता है। तो चलो दोस्तों मैं अपना मोबाइल ओपन करके आप लोगों को दिखा देता हूँ। दोस्तों मैं अपना मोबाइल फ़ोन ओपन कर लिया हूँ, देख सकते हो इधर आप लोग स्क्रीन रिकॉर्डिंग, मैं अपना मोबाइल फ़ोन ओपन कर लिया हूँ। तो उसके बाद आपका मोबाइल पर क्या करना है, आपको अपने मोबाइल पर क्रोम ब्राउजर को ओपन करना है। तो चलो मैं क्रोम ब्राउजर ओपन करके रखा हूँ। तो क्रोम ब्राउजर का सर्च बार पे आपको जाना है, जाके इधर आपको सर्च करना है studio dot YouTube dot com. तो मैं लिख कर सर्च कर लेता हूँ studio dot YouTube dot com. तो उसके बाद आपको पहला वाला एक लिंक ओपन होकर आ जाएगा, देखने को मिल जाएगा यूट्यूब स्टूडियो। तो सिंपल से आपको यूट्यूब स्टूडियो पे क्लिक करना है, जो आपका चैनल का स्टूडियो है वो खुल के आ जाएगा क्रोम ब्राउज़र पे। दोस्तों देख सकते हो मेरा चैनल का स्टूडियो जो है क्रोम ब्राउज़र पे खुल के आ चुका है। तो उसके बाद आपको सिंपल से क्या करना है, नीचे की तरफ जाना है, आपको एक सेटिंग वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो सिंपल सा मैं थोड़ा जूम करके आप लोगों को दिखा देता हूँ। ये वाला जो सेटिंग है ये सेटिंग वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो सिंपल सा आपको इस पर क्लिक करना है। तो चलो मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद आपको बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, channel channel general, upload default, permission, community agreements. तो इन सारे ऑप्शन के अंदर ही आपको इन पांच सेटिंग को कर लेना है। जो पांच सेटिंग है इससे आपको वीडियोस को बारीकी से देख लेना है, आप इससे वीडियोस को स्किप ना करें, क्योंकि दोस्तों इसमें मेन इंपॉर्टेंट जो सेटिंग है इसी से ही आपको पांच इंपॉर्टेंट सेटिंग के बारे में बताऊंगा। तो दोस्तों उससे पहले आपको क्या करना है, चैनल पर क्लिक करना है। तो दोस्तों देख सकते हो चैनल है, चैनल पर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, इधर इंडिया सिलेक्ट कर लेना है। दोस्तों देख सकते हो मैं इंडिया पहले से सिलेक्ट करके रखा हूँ। सिलेक्ट क्यों करके रखा हूँ, ये मेरा भी और एक चैनल है जिसको मैं नया नया ओपन किया हूँ, तो पहले से मैं इसको सेटिंग करके रखा हूँ। तो इधर आपको मेरा इंडिया लिखा हुआ है, तो आपका इंडिया अगर नहीं लिखा हुआ है तो आपको क्या करना है, इधर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको बहुत सारा कंट्री देखने को मिलेगा। आप जिस भी कंट्री से हो, अगर आप इंडिया से हो तो इंडिया से आपको सिलेक्ट करना है, क्योंकि दोस्तों ये मेन इंपॉर्टेंट यही सेटिंग होता है। जो आपको जो ऑडियंस को लाओगे अपने चैनल पे वो कहाँ का होगा, इंडिया का होगा। क्योंकि दोस्तों आप अगर इंडिया से हो, अगर आप इंडिया सिलेक्ट करोगे तो आपका जो वीडियो है इंडिया का जितने भी सारे ऑडियंस है उनके पास आपका वीडियोस को यूट्यूब रिकमेंड करेगा। इसलिए आपको क्या करना है, आपको सबसे पहला इधर इंडिया सिलेक्ट कर लेना है। तो मैं दोस्तों इंडिया सिलेक्ट कर लिया हूँ। उसके बाद आपको क्या करना है, इधर कीवर्ड का एक सेक्शन देखने को मिलेगा। तो सिंपल सा दोस्तों कीवर्ड का सेक्शन पे आपको क्या करना है, इधर सिंपल सा कीवर्ड पे लगा देना है। जैसे मैं इधर शॉर्ट शॉर्ट्स यूट्यूब शॉर्ट्स ऐसे करके लिख के रखा हूँ। तो इधर आपको लिखना है आपका चैनल का नाम।
जैसे कि आप लिख सकते हो टेक्निकल, जैसा मेरा चैनल का नाम है टेक्निकल मोजा, तो मैं चैनल का नाम लिखा टेक्निकल मोजा, टे, टेक्निकल मोजा वीडियोस, टेक्निकल मोजा वायरल वीडियो, ऐसे करके आपको लिख लेना है। चैनल का जितने भी सारे टैग होता है उस सारे टैग को इधर आपको लिख लेना है एक एक करके। जैसे मैं लिख देता हूँ, देख सकते हो टेक्निकल टेक्निकल मोजा, तो दोस्तों मैं लिख लेता हूँ टेक्निकल मोजा। तो दोस्तों ऐसे करके जब आप दे दोगे तो आपका चैनल जो है वो जो भी सर्च करेगा तो आपका चैनल जो है वो सर्च रिजल्ट में आपको देखने को मिल जाएगा। तो इससे आपका चैनल जो है लोगों के पास जाएगा, लोगों के पास यूट्यूब रिकमेंड करेगा। इसलिए आपको चैनल का जो टैग है उसको सबसे पहले लगा लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है, जब आप टैग लगा लोगे तो उसके बाद आपको इधर सेव का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो दोस्तों आपको इधर सेव पे क्लिक कर देना है। सेव पे क्लिक करने के बाद ये सारे सेटिंग हो जाएगा। उसके बाद दोबारा से आपको आ जाना है। दोबारा से आने के बाद आपको एडवांस सेटिंग पे जाना है और इधर आपको सेटिंग पे कोई भी एडवांस सेटिंग पे कोई भी छेड़खानी नहीं करना है, आपको ऐसे ही रहने रहने देना है, इसको कोई छेड़खानी नहीं करना है। मेन इंपॉर्टेंट जो होता है होता है फीचर एलिजिबिलिटी। तो फीचर एलिजिबिलिटी पे आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद इधर आपको देखने को मिल जाएगा स्टैंडर्ड फीचर। तो दोस्तों ये आपका इनेबल होता रहे होता रहता है, क्योंकि दोस्तों ये पहले से ही ऑन करके यूट्यूब दे देता है। उसके बाद दोबारा जो आता है वो दोस्तों इंटरमीडिएट फीचर। तो दोस्तों ये जो होता है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है आपका वीडियोस का थंबनेल लगाने के लिए। आपका वीडियोस में अगर आप थंबनेल लगाने जाओगे तो उससे पहले आपका वीडियोस को, आपका जो चैनल है उसको वेरीफाई कर लेना होता है। वेरीफाई आप किससे कर सकते हो, अपने नंबर देकर आप अपने चैनल को वेरीफाई कर सकते हो। तो वेरीफाई करने के लिए इधर आपको एलिजिबल पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको वेरीफाई फ़ोन नंबर पर क्लिक करना है। तो चलो वेरीफाई फ़ोन नंबर पर अगर क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद आपको एक नेक्स्ट पेज खुल के आया जाएगा, देखने को मिल जाएगा। तो सिंपल सा दोस्तों इस पर आपको क्या करना है, आपको अपना मोबाइल नंबर टाइप करना है। आप जिस भी मोबाइल नंबर से अपना चैनल को वेरीफाई करना चाहते हो तो उस मोबाइल नंबर को आपको इधर दे देना है। तो चलो मैं एक मोबाइल नंबर दे देता हूँ। तो मेरा एक मोबाइल नंबर दे देता हूँ। तो मैं ये वाला मोबाइल नंबर दे दिया हूँ। तो देखिए आप, मैं गेट ओटीपी पे क्लिक कर लेता हूँ। ओटीपी पे क्लिक करने के बाद आपका मोबाइल नंबर पे ओटीपी आ जाएगा। ओटीपी आने के बाद उस ओटीपी को आपको इधर डाल देना है। तो चलो मेरा पास ओटीपी आ गया है तो मैं उस ओटीपी को डाल देता हूँ। तो मेरे पास ओटीपी आया आया है, मैं उसको डाल देता हूँ। तो सिंपल से आपको क्या करना है, इधर ओटीपी को अपना डाल देना है। ओटीपी जब आप डाल दोगे तो आपका चैनल जो है वो रेडी हो जाएगा थंबनेल लगाने के लिए, वेरीफाई हो जाएगा आपका चैनल। देख सकते हो दोस्तों फ़ोन नंबर इज़ वेरीफाइड, तो मतलब मेरा चैनल जो है वो वेरीफाई हो चुका है। तो दोबारा से मैं वापस आ जाता हूँ अपने क्रोम ब्राउज़र पे, दोबारा से सेटिंग पे आ जाता हूँ। तो दोस्तों मेरा देख सकते हो ये इनेबल हो चुका है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपने चैनल को वेरीफाई कर लेना है। वेरीफाई अगर नहीं करोगे तो आप अपने चैनल पर कोई भी वीडियोस पे थंबनेल नहीं लगा पाओगे, क्योंकि दोस्तों थंबनेल लगाना जरूरी है आपका वीडियोस पे व्यू आने के लिए। इसलिए आपको सबसे पहले अपना चैनल को वेरीफाई कर लेना है। दोस्तों मैं चैनल को वेरीफाई कर लिया हूँ। उसके बाद और एक एलिजिबल का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, तो इस पर आप क्लिक करो ना करो कोई दिक्कत नहीं है, बाद में यूट्यूब आपका वेरीफाई कर देता है। तो सिंपल सा आपको दोबारा से मैं लेके जाता हूँ, दोबारा से इधर आपको जाना है, किधर मैं दिखा देता हूँ। सिंपल सा अपलोड डिफ़ॉल्ट पे क्लिक करना है। तो चलो अपलोड डिफ़ॉल्ट पे क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद ये जो एक इंपॉर्टेंट चीज़ होता है मैं सिंपल से आपको दिखा देता हूँ। इधर आपको एक इंपॉर्टेंट चीज़ देखने को मिल जाएगा। तो अपलोड डिफ़ॉल्ट पे जब आप क्लिक करोगे तो मैं अपलोड डिफ़ॉल्ट पे क्लिक कर लेता हूँ। अपलोड डिफ़ॉल्ट पे क्लिक कर लिया हूँ। तो दोस्तों देख सकते हो अपलोड डिफ़ॉल्ट पे क्लिक कर दिया हूँ और इधर आपको देखने को बोल रहा है कि टाइटल और डिस्क्रिप्शन लिखने को। टाइटल और डिस्क्रिप्शन नहीं देना है क्योंकि दोस्तों क्योंकि दोस्तों मैं सिंपल से आपको बताना चाहूँगा, अगर आप इस पर टाइटल डिस्क्रिप्शन लिखोगे तो आपका जो हर वीडियोस है उस पर आपका ऑटोमेटिक टाइटल और डिस्क्रिप्शन आ जाएगा। तो दोस्तों इसलिए आपको इधर अपलोड डिफ़ॉल्ट पे टाइटल डिस्क्रिप्शन नहीं लिखना है, इसको आपको ऐसे ही छोड़ देना है, क्योंकि दोस्तों हर जो वीडियोस आप अपलोड करोगे हर वीडियोस पे एक ही टाइटल और एक ही डिस्क्रिप्शन आएगा, इसका कोई मतलब नहीं होता है। इसलिए आपको क्या करना है, इस पर आपको अपलोड डिफ़ॉल्ट पे कोई भी इधर नहीं लिखना है। उसके बाद आपको इधर एक और एक एडवांस सेटिंग का ऑप्शन देने मिलेगा। तो सिंपल से आपको इस पर जाना है और इस पर आपको तीन ऐसे सेटिंग के बारे में बताऊंगा जिसको आपको कर लेना है। तीन सेटिंग जो है, सबसे पहला आपका चैनल का जो कैटेगरी उसको सिलेक्ट कर लेना है, क्योंकि दोस्तों आपका चैनल का जो कैटेगरी होता है वो होता है मेन इंपॉर्टेंट। आपका चैनल का जो वीडियोस होता है वो आपका वीडियोस किस किन सारे ऑडियंस के पास यूट्यूब भेजेगा, इसके लिए आपको अपना चैनल का कैटेगरी सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि चैनल का कैटेगरी सिलेक्ट करने के लिए इधर देख सकते हो कैटेगरी का ऑप्शन आ रहा है, इस एरो पे जब आप क्लिक कर दोगे तो आपके पास सारे के सारे कैटेगरी आ जाएगा। तो मैं दिखा देता हूँ, इस पर जब क्लिक कर लोगे देख सकते हो इधर आ गया है, जैसे comedy, education, entertainment, film and animation, gaming, how to and style, music, जैसे बहुत सारे हैं, पीपुल एंड ब्लॉग्स, जिस भी रिलेटेड आपका चैनल है, जिस भी रिलेटेड अगर आपका चैनल है, जैसे कि एडुकेशन हो गया तो आप एडुकेशन डाल सकते हो, ब्लॉगिंग हो गया तो ब्लॉगिंग डाल सकते हो, एंटरटेनमेंट का चैनल है तो एंटरटेनमेंट डाल सकते हो, अगर कॉमेडी का चैनल है तो कॉमेडी डाल सकते हो। तो दोस्तों मैं ये चैनल जो है ये एंटरटेनमेंट के लिए करना चाहता हूँ, तो एंटरटेनमेंट में क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद और आपको देखने को मिल जाएगा वीडियो लैंग्वेज। तो वीडियो का लैंग्वेज भी आपका बहुत ही ज़्यादा मैटर करता है। तो सिंपल से आपको क्या करना है, वीडियोस का लैंग्वेज सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि मैं हिंदी में बोलता हूँ तो मेरा वीडियोस का लैंग्वेज जो है हिंदी है, तो मैं हिंदी पर जाता हूँ, हिंदी सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो सिंपल सा हिंदी पे जाता हूँ, हिंदी सिलेक्ट कर लेता हूँ, हिंदी सिलेक्ट कर लिया हूँ। उसके बाद और एक चीज़ है, जैसे कि आपका जो लाइसेंस का ऑप्शन देखने को मिलेगा कि स्टैंडर्ड यूट्यूब लाइसेंस, तो इसको आपको स्टैंडर्ड यूट्यूब लाइसेंस ही रहने देना है, इसको चेंज नहीं करना है। अगर आप इसको चेंज कर दोगे तो आपका वीडियोस जो है वो लोगों के पास नहीं जाएगा, लोगों के पास यूट्यूब नहीं भेजेगा, इसलिए आपको ऐसे ही रहने देना है, इसको चेंज नहीं करना है। और उसके बाद आपको सिंपल सा इधर सेव कर देना है। जब आप सेव कर दोगे तो आपका चैनल जो है वो बिल्कुल रेडी हो जाएगा आपका वीडियोज़ को वायरल करने के लिए, आपका वीडियोज़ को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास इंप्रेशन भेजने के लिए। तो दोस्तों इस तरीके से आपका वीडियोस पे आपका वीडियोस पे व्यू ज़्यादा लाने के लिए आपको अपने चैनल का इन सारे सेटिंग को अपने चैनल पे करना है। इन जो पांच सेटिंग के बारे में मैंने बताया है, इन पांच सेटिंग को अपने चैनल पे पहले अप्लाई कर लेना है। अगर आप इन पांच सेटिंग को अप्लाई नहीं करोगे तो आपका वीडियोस पे व्यू नहीं आएगा, इसलिए आपको सबसे पहले इन पांच सेटिंग को अपने चैनल पर अप्लाई कर लेना है। तो दोस्तों I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आए तो जरूर से वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना, और चैनल पे पहली बार आए तो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब करके पास में बेल आइकन पे जाकर ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर देना, क्योंकि मैं इसी तरीके का यूट्यूब से रिलेटेड वीडियो हमारे चैनल पर लाता रहता हूँ। तो दोस्तों फिलहाल के लिए वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।